नमस्ते बच्चों आज हम कक्षा साथ में गडित पड़ेंगे कक्षा साथ की गडित में मैंने आपको दूसरा चेप्टर कंप्लीट करवा दिया है आज हम तीसरा चेप्टर सुरू करेंगे आसा करती कि जो आपने दूसरा चेप्टर कम्प्लीट कर दिया होगा नोट में और सध्य पोती में और जो नहीं किया होगा तो उसे दूसरा चेप्टर कम्प्लीट नोट और सध्य पोती में आप कर देना आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो हमारा तीसरा पाठ है और पाठ का नाम है आकडो का प्रवन्थ यानि यहाँ पे जो आकड़े होते हैं जो हमाली संख्या होती हैं वो हम उसे उतरते क्रम में और चरते क्रम में किसरा से लिखते हैं किसरा से उसकी जानकारे मिलती हैं उस ब की गई है और इसमें किस तरह से फुटबोल विश्व कप में 2006 में न्यूजुलेंड साउधु यरप ने किस तरह से गोल किया था उसके बारे में यहां पे दिया गया है तो इस तरह से अंको का प्रबंद करके हम सवाल को हल कर सकते यह पाट समझने के लिए मैं आपको कुछ आप को करने आसान हो जाएंगे तो चलो बच्चों कुछ हुदारन हम यह पार्थ में समझते हैं यह को बताया गया है आंको का संग एक्सण करते हैं तो हमें उन्हें recording करके संग्रहीत करना होता है हमने उनकी क्यों आवसकता पड़ती है निम न उदारण पर विचार कीजे कक्षा द्यापका सुनीन निलम यह जानना चाती थी कि अंग्रेजी में बच्चों का प्रदर्शन की इस प्रकार है वो विद्यार्थियों द्वारा प्रदर्शन को निम निकिन प्रकार से देख लिखती है जो यहाँपे आपको उंक दिया गया है यहाँपे जो क्लास की सक्षिका है वो जानना चाती थी कि बच्चों को इंग्लीज में किस तरह से आते हैं और किस तरह से अंक वो प्राप्त करते हैं और इंग्लीज में किस तरह के अंक वो लाते हैं तो उन्होंने क्या किया एक विद्यार्थियों को खड़ा किया और उससे सभी बच्चों के अंक जो अंग्रेजी में अंक है थे न उसके बारे में नुजानकारी प्रयाप्त की पर जब बच्चे ने अंक बताया तो यह जो आपके सामने अंक है 23, 35, 38, 35, 48, 13, 27, 32 और 38 इस प्रकार के अंक थे पर इससे जो नीलम टीचर थी उनको यह पता ना चला कि किसके अंग्रेजी में आंकड़े अच्छे हैं और कौन बच्चा कमजोर है तो उनकी जो एक सहयोग थी उन्होंने क्या किया कि इस आंकड़ों को इस तरह से एक तरफ बच्चो का नाम लिखा और एक तरफ आंक इस तरह से एक तरफ रोल नंबर बच्चो का रोल नंबर एक तरफ लिख दिया और एक तरफ बच्चो का नाम और जो आंक बच्चो के रोल लंबर एक से लेके और रोल लंबर दस टक रोल लंबर नाम और जो इंग्लीज में नमबरा हैं उस तरह से उन्होंने लिख दिये इस ऐसा करने के बाद भी इस तरह से नीलम यह समझ सकी कि कि छात्रों के कितने अंग प्राप्त हुए हैं लेकिन बहुत कम जानकारी चाहती थी दीपिका ने उन्हें आखडों को दूसी तरह से प्रदर्शित किया इस तरह से यह जो उपर वाली स्रेंडी है तीन पॉंप चार है स्रेंडी इसमें क्या हुआ कि जिस तरह से बच्चों के रोल नंबर थे उस हिसाप से उनके नाम और इंग्लीज में जितने अंक आयते वो ने उसरार कि पता चला कि इसमें कितने किसके आंका है लेकिन सबसे कमज़ोर बच्चा कौन है और सबसे और वैसे यह पता ना चला तो सही जोहगी थी उन्होंने इस आपड़ों को दूसरी दरसे लिएस जधिस लिखने की इजाजद इस दरसे सिखाया एक तरफ रोल नम्बर लिख दिया एक तरफ नाम लिख दिया और जो बच्छों के जितनेां काaja इ enjoyment तो पहले उन्होंने का क्या तो चराष से बड़ी संख्या पहले होती है तो रोल नंबर तीन जिसका नाम आसिस था तो उसकी इंगलिस में से 48 नंबर आये रोल नंबर छे गोविंग जिसका नंबर आया 46 पहले का 48 और दूसरे का 46 आये इस रसे उन्होंने रोल नंबर किस बच्चे का है और सबसे आवर्श्यक बच्चा किसको इंगलिस में मदद करने की जरुवत है यानि इस इंगलिस में सबसे अच्छे नंबर किसके आये रोल नंबर तीन और वो कौन था 80 था और सबसे कमजोर बच्चा कौन था जय और उसके इंगलिस में कितने नंबर आये थे 13 और रोल नंबर कितना था 7 इस तरह से अभ्यास के सामने आने वाले अनेक आंकड़े सर्णी बूत रुच्चे हम पहचान सकते हमारे स्कूल के रजिस्टर प्रगति पत्र अभ्यास कुस्ति का अनुशार सुचित तमान के रिकोर्ड भी हम इन आकड़ों से जान सकते इस तरह से बच्चों आपको समझ में आज गया होगा कि यह सवाल हमको इस तरह से करना है अभी यह था हमारा पेज नंबर 60 थी अब हम बढ़ेंगे सवाल की तरब जो हमारा यहां पे आपको दिया है 3.5 में अंक गडित का माध्यक अंक गडित का माध्यक क्या होता है अंक आकड़ों को एक समु के लिए अधिकास प्रयोग किया जाने वाला प्रति दीधी मानिय अंक गडित अध्यन है संचेप में कहा जाए तो मधिका कहा जाता है इसे अच्छी प्रकार से समझने के लिए आईए निमलिखी तुदारण को हम देखते हैं दो बरतन में क्रम से 20 लीटर और साथ लीटर दूद है यदि दोनों बरतन में बराबर बराबर दूद रखा जाए तो परतेक बरतन में कितना दूद होगा जब हम इस प्रकार का प्रश्ण पूछते हैं तब हमें अंक गडित के माध्याग रूप का लिए कहना पड़ता है उ 20 रसे हमने लिग दी और आंक कितने बच्चो दो यहां पर दो आएगा यहां पर लिखा निए सूत्रदूद की कुलत मात्रा और वरतनों की संख्या तो हमने क्या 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 Nos divide साथ यहां क्याया 40 40 से हमने दो का भाग दिया दो में भाग दिया तो जवाब हमारा आगया 40 लिटर इस प्रकार परतेक बरतन में 40 लिटर दूध होगा और सद्य या अंक गडित के माध्यक या केवल मध्यम के निमलिखित रूप से परिभासित किया जाता है अब यहां पर आपको उदारण नंब और एक दिया है जिसमें लिखा है आसीज करमा को दिनों में करम से 4 chatting 5 ऊकते और से परते प्रतेक पर्टने का समय हमें बताना है तो पहले हम लिखेंगे यहां पे संस्झ्रा के पढ़ने तो में दुटरों में संख्या में किफ़ा की तौ यहां सवила में किने अंके दिए एक दो और तीन यानि चार अप्लाओ पॉस Isै यहां जोड़ दिया यहां बटे में थी रखा तीन क्यों रखा ऐक एक तो 4 और 5 नौ हो और तीन जोड़ेंगे 4 और 5 कितने होते 10 दो कितना हो गया बारा तो बारा को हमने तीन से बाग दे दिया तो हमारा प्रती घंटे हुआ तो यहां पर इस प्रकार हम कह सकते कि प्रती चार गंटे और सक्की पढ़ाई करता है इसी तरह उदारण नमबर हमारा दो है जितनी ये संख्या दिये सबको हमको जोड़ लेना है और टोटल जितनी संख्या छे होगी एक दो तीन चार पांच तो छे से हमें इसका भाग देना है भाग देने पर ये हमारा आंसर आ जाएगा तो इस दरह से बच् पाहर आपको हुएं सबसे बढ़ी उम्रोंले अध्यापक की आयू क्या थी और जब छोटी वाले उम्रोंले यो परश्पर क्या है इनमें मेद्यखों की मदिका जाए जeng सवाल में यहां पर औरोधित क्रम में वेवस्तित कर दें यानि सबसे छोटी संख्या पहले लिखेंगे तो सबसे छोटी संख्या इसमें क्या है 33 फिर उसने बड़े चब्वी 28 32 33 35 38 41 और चौपन इस रह से हमने लिख दिया तो इसमें सबसे बड़ी संख्या हमारी पहला प्रेशन का जवाब मिल गया अब अध्यापक की परशपर ग्यांत करना है तो हम जब ऐसा लिखा हो कि परशपर ग्यांत की यह क्या है तो हमको क्या करने का जो सबसे बड़ा उमर वाला हो और इसमें से सबसे चोटे वाले जो उमर हो उसको माइनस कर दें यानि यहां 54 में से माइनस 23 तो जब हम यह माइनस 23 कुए तो हमारे पास आया 31 वर्ड फिर आगे का प्रेशन पुछा इसकी ध्यापकों की मदिका आयू ग्याद की लिए तब हमको यह सवाल हमको करना पड़ेगा जितनी संख्या का प्लस कि आतो 30 3030 आया और बटे में हमने दस रखा तो दस क्यों रखा क्योंकि यह संख्या टोटल दस होगी ऐसे गिने का बच्चों एक दो तीन चार्ट पांच छे साथ आथ नव दस तो यहां पे दस आया अब दस को हमने इससे बाग दिया तो यहां पे 35 प्रशन का जवाब हमने 35 वर्ष दे दिया तो बच्चों यह सारे जो उदारन ते वो आपको समझ में आ दे होंगे यही सब के उदारन को ध्यान में रखकर हम प्रशनावली 3.1 आज सिखेंगे प्रशनावली 3.1 का वो प्रशनाव में आपको खुद करवा दूंगी जो प् पर दोभी बच्चों को करना है तो यहां पर आपको प्रश नंबर एक में पूछा है अपने कख्षा के 10 विद्यार्थियों की उचाई की परश पर संक्लितना परश पर घ्यान करना है तो हम यह सवाल कैसे हल करेंगे वह मैं आपको सिखा रही हूं आप घ्यान से देखिए तो यहां पर प्रशनावली 3.1 है उसमें पहले सवाल में हम इस तरह से हल करेंगे माना की अपने कख्षा के विद्यार्थियों की उचाई परस पर इस प्रकार है तो हमने अंजादे अपने 10 बच्चों की उचाई लिख लिए जो 117, 111, 114, 120, 110 यहां पर 116, 119, 115, 119 और 113 यह टोटल 10 होंगी 1, 2, 3, 4, 5, यहां पर 6, 7, 8, 9, 10 तो यह टोटल 10 संख्या थी अब हमको इसमें क्या करने का चड़ते क्रम में संख्या होगी ना बच्चों उसको हमको लाइन से इस प्रकार हम 110, 11, इस तरह से हमको यहां पर लिख लेना है इसको हमें क्रम में लिख लेना क्रम में लिखने के बाद आपको क्या करना इसमें परस्पर निकालना है तो हम लिखेंगे इसलिए सबसे बड़ी उचाई बराबर 120 सेमी और सबसे कम कौन थाड़ा 110 इस प्रकार प्रमाण सबसे बड़ी उचाई और माइनस सबसे कम यानि जो सबसे पहले आया उसको सबसे लाश्त वाली संख्या से माइनस कर देगी जब माइनस किया तो हमारे पर दस सेमी आ गया इस प्रकार वर्ग में दस विद्यार्टों की लंबाई का विस्तार दस सेमी है इस रह से हमारा प्रेश नमबर दूसरा कंप्लीट हो गया अब हमको प्रेश नमबर एक हमारा तिन पॉइंट एक वो जो मैंने आपको उदारन समझाए वो आपको फिर से समझने हैं और प्रश नंबर एक मैंने आपको सिखाए वो नोट में करने और प्रश नंबर दो वो आपका घरका में वो आपको खुद करने का है और स्वाध्यापोति में भी प्रश नंबर तीन जितना मैंने सिखा है जितना आपको आएगा वह आपको करना है और इसके नेश वीडियो में आगे का सवाल में आपको सिखाऊंगी धन्यवाद